नमस्कार दोस्तों, मैं आपका maths mentor Akash SGI competition classes पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बढ़िया तरीके से चल रही होगी। तो फटाफट से गेम स्टार्ट करते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों चलिए, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर बहुत शानदार तरीके से इस क्वेश्चन का आ, आंसर बताने की कोशिश करिएगा। अच्छा क्वेश्चन है और प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों। चलो फटाफट से जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, देखते हैं कि कौन-कौन बता सकता है। और तैयारी वैयारी कैसी चल रही है भाई आप लोगों की, बाकी तीज त्योहार की वो भी जरा एक बार बताते चलो कि तीज त्योहार की तैयारियां कैसी चल रही हैं, बताते चलो फटाफट से कि सर बढ़िया चल रही है। निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सबसे बड़ी है, कौन सी, विच वन इज ग्रेटेस्ट। तो पहला कौन सा दे रखा है, दो बटे पाँच दे रखा है, दूसरा तीन बटे चार दे रखा है, तीसरा तीन बटे छह दे रखा है और फिर पांच बटे सात दे रखा है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, चार दूनी आठ, पांच तिया पंद्रह, चार दूनी आठ, पांच तिया पंद्रह, ये खत्म, छह तिया अठारह, चार तिया बारह, ये खत्म, सात तिया इक्कीस, पांच चौक बीस, ये खत्म, three by four is greatest. तो मैं ये कह सकता हूं कि तीन बटे चार जो है वो सबसे बड़ी भिन्न है, तीन बटे चार सबसे बड़ी भिन्न है। तो भाई सभी लोगों का स्वागत है, है ना। एक बार सेशन को शेयर भी करते चलो भाई सभी लोग। ये पहला क्वेश्चन था आप लोगों के सामने और इसी के साथ हम लोग चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। चलिए, एक छात्र को एक विषय में उत्तीर्ण होने के लिए 35% अंक प्राप्त करने होंगे, 35%। <clears throat> नमस्कार भाई चौधरी साहब, नमस्कार भाई। चलो, एक छात्र को एक विषय में उत्तीर्ण होने के लिए 35% अंक प्राप्त करने होंगे। कितने? 35%। यदि वह 82 अंक प्राप्त करता है और 23 अंकों से फेल हो जाता है, अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो विषयों का अधिकतम अंक कितना होगा? यानी कि 82 नंबर उसको मिले हैं और 23 नंबर अगर और दे दे तो वह पास हो जाएगा। तो कितने नंबर पे पास हो गया? दो और तीन पांच और आठ और दो दस, एक सौ पांच नंबर पर वो पास हो गया। और 105 जो है वो 35% की वैल्यू है, तो 1% किसके बराबर आ जाएगा? 3 के। 1% 3, तो 100% अधिकतम मार्क्स आ जाएंगे 300 के बराबर। तो यहां पर यह कहा जा सकता है कि जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो 300 आएंगे। कितने आएंगे? 300 आएंगे। थर्ड क्वेश्चन, बताओ भाई, अरे पटाखे वटाखे खरीद रहे हो कि नहीं खरीद रहे हो, ये भी तो बताते चलो, है ना। क्या तैयारियां हो गई हैं? अब तो दिन ही नहीं बचे, समझो कि कल दिवाली है ना। यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य दोगुना हो जाता है तो उसका हानि प्रतिशत लाभ प्रतिशत के बराबर हो जाता है। हानि प्रतिशत क्या होगा यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य दोगुना हो जाता है? अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, तो उसका हानि प्रतिशत लाभ प्रतिशत में परिवर्तित हो जाता है। लॉस जो है वो प्रॉफिट के इक्वल दे रखा है। लॉस क्या है? Selling cost price minus selling price, ये लॉस होता है। और अगर सेलिंग प्राइस दोगुना हो जाए यानी कि two S P minus C P, ये प्रॉफिट हो गया, ये दोनों बराबर हो जाएंगे। ये इधर आ जाए, ये इधर चला जाएगा, ये हो जाएगा थ्री एस पी और ये उधर आ जाएगा, ये हो जाएगा टू सी पी। तो सी पी और एस पी में जो रेशियो आएगा वो आएगा थ्री टू टू का, थ्री टू टू का। तो हानि प्रतिशत पूछा, यानी कि कॉस्ट प्राइस तीन है और सेलिंग प्राइस दो है, तो एक रुपए का लॉस है किस पर? तीन पर, thirty three point three three percent. Percentage में कन्वर्ट करोगे, सौ से मल्टीप्लाई करोगे, तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत का। राजपूत भाई बहुत बढ़िया, शानदार, <clears throat> जय हिंद मेरे भाई, जय हिंद, जय श्री कृष्णा। चलो चौथे क्वेश्चन की तरफ मूव करो और फटाफट से बताओ कि चौथा क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। उड़ा देना क्वेश्चन को ध्यान से, उड़ा देना क्वेश्चन को ध्यान से, है ना, और पंख फैलाओ और उड़ चलो और पहुंच जाओ आसमान पे। एक नाव धारा के अनुकूल धारा के विपरीत दोगुना समय लगता है, धारा के अनुकूल धारा के विपरीत दोगुना समय लगता है। शुभम भाई नमस्कार मेरे भाई। चलो, यदि धारा की गति पांच किलोमीटर है तो शांत पानी में नाव की गति x की गति बतानी है। यानी कि क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर आप x माइनस वाई की गति से जाते हैं तो आपको दो घंटे लगते हैं, मगर अगर आप x प्लस वाई की गति से जाते हैं तो आपको एक घंटा लगता है। यही तो कह रहा है, दो गुना टाइम लगता है। ठीक है, धारा के विपरीत दो गुना समय लगता है, धारा के विपरीत दो गुना समय लगता है, इधर एक तो इधर दो। Y की वैल्यू दे रखी है अपने पास पांच, यानी कि x minus five into two equals to x plus five into one, ये हो जाएगा x plus five equals to two x minus का टेन। इधर आएगा ये उधर चला जाएगा x और इधर आ जाएगा फिफ्टीन, यानी कि शांत जल में नाव की जो गति आ गई वो आ गई पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। बहुत बढ़िया भाई चौधरी, बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत शानदार। पांचवें क्वेश्चन का बता, देखो देखते हैं कि कौन कौन बताएगा, जरा इसको भी ध्यान से एक बार देख लो। दो पाइप ए और बी क्रम से छत्तीस और अड़तालीस मिनट में एक टैंक को भरते हैं।
दो पाइप हैं ए और बी, क्रम से 36 और 48 मिनट में एक टैंक को भर रहे हैं। 36 और 48 मिनट में एक टैंक को भर रहे हैं, एक टैंक। यदि दोनों एक साथ खोले जाते हैं तो बी को कितने समय बाद बंद किया जाना चाहिए ताकि टैंक 24 मिनट के बाद भर जाए? आप खुद देखो जरा, बहुत ध्यान से इस चीज को जरा देख लेना। बी कितने समय बाद बंद किया जाना चाहिए ताकि टैंक 24 मिनट के बाद भर जाए? तो ए तो पूरे 24 मिनट तक चल रहा है, 36 का 24 यानी कि टू थर्ड, तो एक तिहाई बचा, वो किसने भरा होगा? बी ने। तो ये एक तिहाई किसने भरेगा? 16 मिनट में। तो आंसर आना चाहिए 16 मिनट। चलो देख लेते हैं, ए भरता है 36 मिनट में और बी भरता है 48 मिनट में। बी भरता है 48 मिनट में। बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, एक सौ चवालीस एलसीएम आ जाएगा। 36 से 4 बार, 48 से 3 बार। ये 4 यूनिट काम करता है, ये 3, 24 मिनट तक काम किया दोनों ने। किसने 24 मिनट में टैंक भर गया, बी बंद करा गया बीच में, तो ये 24 मिनट में कितना भरेगा इसको देखते हैं। तो 24 गुणा 4 यानी कि ये 96 भरेगा। कितना भरेगा? 96। इसमें से 96 घटाया तो कितना बचेगा? 48। ये 48 बी ने भरा है, किस एफिशिएंसी से? 3 की, तो 16, तो यानी कि 16 मिनट बाद, कह रहा ना कितने मिनट बाद बंद किया जाना चाहिए, तो आंसर आएगा 16 मिनट बाद। और अगर ये पूछ ले कि कितने मिनट पहले बंद किया जाना चाहिए टैंक भरने से, तो आंसर आएगा क्योंकि पाइप तो चला है 24 मिनट तक, 8 मिनट पहले बंद कर दो, 8 मिनट पहले। तो ऐसे केस में दो ऑप्शन, दो आंसर बन जाते हैं और डिपेंड करता है पूछा क्या जा रहा है। ठीक है, डिपेंड करता है पूछा क्या जा रहा है। ये देखो जरा फिफ्थ था तो ये अपने पास सिक्स क्वेश्चन आ गया। जरा देखो, निम्नलिखित प्रश्न में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या प्रयुक्त होगी। ये ब्रैकेट दे रखी है, ये ब्रैकेट दे रखी है और ये सॉल्व करने के बाद क्या आएगा। चलो दिमाग लगाओ जरा, देखते हैं कौन कौन कर पाएगा भाई ब्रैकेट पे। खेलो जरा फटाफट से। ये कितना आएगा अपने पास? चार और चार तिया बारह, बारह और दो चौदह, और चौदह तिया बयालीस। ये वैल्यू कितनी आ गई? बयालीस। बयालीस माइनस तीन यानी कि उनतालीस, ये वैल्यू कितनी आ गई? उनतालीस। फिर प्लस है अपने पास तीन का चार, तो चार तिया बारह डिवाइडेड बाई सिक्स करोगे तो कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा। कितना आ जाएगा? दो। तो उनतालीस और दो मिला के कितना आ जाएगा? इकतालीस आ जाएगा। फोर्टी वन अपना करेक्ट आंसर आएगा। फोर्टी वन अपना करेक्ट आंसर आएगा। कितने लोगों का फोर्टी वन आ रहा था ये भी तो बताते चलो जरा फटाफट से। फिफ्थ, ये सिक्स था और ये अपने पास अब सेवेंथ क्वेश्चन।
किसी आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। किसी आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। ये आयत है अपने पास, ये आयत है अपने पास। किसी आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई की तीन गुनी है, ये x है तो ये कितना हो जाएगा? 3x हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 3x। यदि इसके विकर्ण की लंबाई फाइव रूट टू है, विकर्ण की लंबाई, विकर्ण होता क्या है इसका, विकर्ण होता क्या है? Under root x square plus का नाइन एक्स स्क्वायर, यही तो आएगा इसका स्क्वायर करोगे तो A square plus B square का अंडर रूट, और एक इसके इक्वल आ जाएगा फाइव रूट टेन के इक्वल आ जाएगा, फाइव रूट टेन के इक्वल आ जाएगा। ये हो जाएगा ten x square equals to पांच अंदर चला जाएगा तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस गुणा दस ये आ जाएगा अपने पास। अंडर रूट से अंडर रूट उड़ा दो, टेन से टेन उड़ा दो, एक्स की वैल्यू आ गई पांच। पूछा क्या है ये देख लो, परिमाप, तो ये वैल्यू आ जाएगी पांच और ये आ जाएगी पंद्रह, पंद्रह और पांच बीस, बीस दूनी चालीस, तो आंसर आएगा चालीस मीटर। क्या शानदार क्वेश्चन दिया गया था। चालीस मीटर कितने लोगों का आंसर आ रहा है यहां पर बताओ, चालीस मीटर कितने लोगों का आंसर आ रहा है? सभी लोगों का चालीस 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 आंसर आ रहा है। चलो भाई आठवां क्वेश्चन देखते हैं किसमें कितना है दम, और जम के रखना कदम। दस मिनट और आठवें क्वेश्चन पर हम लोग आ चुके हैं। स्पीड मेंटेन, चार बल्ब कुछ समय के लिए क्रमशः दो, तीन, चार और पांच मिनट के चार अलग-अलग अंतरालों पर जलते हैं। कितने बल्ब हैं? चार। तो चार बल्ब दे रखे हैं अपने पास, ये दो, तीन, चार और पांच मिनट के चार अलग-अलग अंतरालों पर जलते हैं। वे रात आठ बजे एक साथ चालू किए गए, अगली बार वे किस समय सभी बल्ब एक साथ जलेंगे? एलसीएम, एलसीएम, सिर्फ एलसीएम लो, दो, तीन, चार और पांच मिनट, तो एलसीएम कितना आएगा? एक ऐसी संख्या जो दो से भी कटे, तीन से भी कटे, दो तिया छह हो जाएगी, फिर चार से भी कटे यानी कि बारह हो जाएगी, फिर पांच से भी कटे बारह पंजे साठ, यानी कि साठ मिनट के बाद अगर वो आठ बजे जले हैं तो साठ मिनट बाद यानी कि नौ बजे, ये रहा अपने पास ऑप्शन नाइन पीएम, रात में नौ बजे। अगर आठ बजे वो रात में जल रहे हैं तो एक घंटे बाद साठ मिनट बाद यानी कि नौ बजे वो जलेंगे, नौ बजे वो जलेंगे। नाइन्थ क्वेश्चन आप सभी के सामने, x का मान ज्ञात करो जिसके लिए संख्या two one four three five x ग्यारह से विभाजित है। किससे? कंप्लीटली डिविजिबल बाई इलेवन है, ग्यारह से पूरी तरह कट जाए। तो ग्यारह से पूरी तरह काटने के लिए two one four three five x ग्यारह से काट लो, इसमें कौन सी बड़ी बात है। रूल नंबर वन तो यही है अपने पास, ग्यारह एकम ग्यारह, कितना बचेगा अपने पास? दस बचेगा, ये एक सौ चार हो जाएगा, ग्यारह नौ निन्यानवे, पांच बचेगा, ग्यारह चौक चवालीस, कितना बचेगा दोस्तों अपने पास? ग्यारह चौक चवालीस, ये है अपने पास तिरपन, छह और तीन नौ बचेगा, ग्यारह अट्ठे अठासी, सात बचेगा और x की वैल्यू आ गई सात, x की वैल्यू आ गई सात। यानी कि अगर x की जगह सात रख दोगे, x की जगह सात रख दोगे तो ये संख्या ग्यारह से कट जाएगी। एक तरीका तो ये था, दूसरा तरीका आप ये भी फॉलो कर सकते हो, two one four three five x, बोलो two one four three five x, चार और दो छह और छह और पांच ग्यारह, ये ग्यारह आ गया, तो तीन और एक चार और x, ये किसके इक्वल होना चाहिए, फोर प्लस एक्स के, तो x की वैल्यू सेवन रखोगे तभी तो ग्यारह आएगा। आंसर यहां से भी आ जाएगा और डिविन के कॉन्सेप्ट से भी आ जाएगा और डायरेक्ट डिवाइड करके भी आ जाएगा। ये तो सिंपल क्वेश्चन था, जैसे मन चाहे वैसे कर लो। दसवां क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर उड़ा के तो दिखाओ जरा, देखते हैं किसमें। लाइक करो फटाफट से अगर मजा आ रहा है तो। चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं। दो संख्याओं के बीच का अंतर 600 दे रखा है, यदि पहली संख्या का साढ़े छह परसेंट दूसरी संख्या के साढ़े आठ परसेंट के बराबर है, तो दो संख्याओं का अंतर, पहली संख्या का साढ़े छह परसेंट यानी कि six whole one by two percent दूसरी संख्या के y के साढ़े आठ परसेंट के बराबर है, साढ़े आठ परसेंट के बराबर। परसेंटेज से percentage clear, one by two से वन बाई टू मत उड़ा देना कभी, ये ये मूर्खपन कर दो, ठीक है। ये कितना हो जाएगा x, छह दूनी बारह और एक तेरह बटे दो, और ये हो जाएगा y आठ दूनी सोलह और एक सत्रह बटे दो। अब दो से दो उड़ा सकते हो, x और y में कितना अंतर अनुपात आ जाएगा सत्रह अनुपात तेरह का। इनमें अंतर कितना आ रहा है सत्रह और तेरह में चार का, और इस चार की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है छह सौ, कितने गुना, डेढ़ सौ गुना। कितने गुना है भाई, डेढ़ सौ गुना है। कितने गुना है, डेढ़ सौ गुना है। तो छोटी संख्या ज्ञात करो, ये भी डेढ़ सौ गुना हो जाएगी, ये भी डेढ़ सौ गुना हो जाएगी। जीरो तेरह पंजे पैंसठ का पांच छह बचेगा और तेरह और छह उन्नीस सौ पचास कहीं पर दिखाई दे रहा है। Fourth one is your correct answer. चौथा आपके पास करेक्ट आंसर आएगा, जल्दी से बोलो, अरे बोलो हाँ या ना, इतनी चीज समझ में आ रही है? अरे फटाफट से बताओ भाई, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार शानदार भाई। चलो ग्यारहवां क्वेश्चन आप सभी के सामने स्क्रीन पर उड़ाओ जरा, ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं कौन कौन कर पाएगा ग्यारहवां। चलो फास्ट। एक व्यक्ति अपने वेतन का दो बटे पांच अपने भोजन पर व्यय करता है और तीन बटे दस घर के किराए पर खर्च कर देता है, तीन बटे दस घर के किराए पर, और एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय करता है, और एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय करता है, एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय करता है। उसके वेतन का कितना भाग अभी भी शेष है, उसके वेतन का कितना भाग, ये तो नहीं बोला ना शेष का, शेष तो बोला ही नहीं है, रेस्ट पार्ट तो बोला ही नहीं है, तो हम इसको डायरेक्ट जोड़ लेंगे। देखो अब देखना जरा, यहां पर देखना, सौ रुपए हैं, मान लिया कि सौ में से दो बटे पांच यानी कि चालीस परसेंट भोजन पर, तो फूड पे कितना चालीस, दो बटे पांच का मतलब चालीस होता है, तो बचेगा कितना साठ बचेगा। बचे हुए को बॉक्स में रखते हैं, ये साठ बचा। फिर तीन बटे दस घर के किराए पर, तो इसका तीन बटे दस यानी कि तीस परसेंट, तो छह तिया अट्ठारह रुपए यहां पे खर्च कर दिया रेंट पर, तो कितने रुपए बचेंगे बयालीस रुपए, छह सत्ते बयालीस रुपए बचेंगे, ये बचा है अभी। फिर इसका एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय करता है, इसका एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय करता है, तो इस वैल्यू का सात बटे आठ बचेगा या नहीं बचेगा, इस वैल्यू का सात बटे आठ बचेगा या नहीं बचेगा, इतनी बात बता दो बस। उसके वेतन का rent and one fifth on other expenses, what fraction of his salary still, ठीक है, उसके वेतन का एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय कर देता है, तो इसका एक बटे आठ अन्य खर्चों पर व्यय कर दिया उसने, तो इस वैल्यू का कितना बचा अभी भी शेष है, तो बचेगा बयालीस का सात बटे आठ, बयालीस का सात बटे आठ ये बचेगा उसके पास, बयालीस का सात बटे आठ ये उसके पास बचेगा। ठीक है, अब सुनो मेरी बात ध्यान से। अब इसको करने का दूसरा तरीका ये है अपने पास कि यहां से हम देख सकते हैं कि जैसे बयालीस का सात बटे आठ बचा है, सात बटे आठ, चार से दो से इसको काट लो चार बार, दो से इसको काट लोगे इक्कीस बार, इक्कीस इंटू सेवन सात और one four seven over four बचा है। ठीक है, या फिर मैं कह सकता हूं कि चार सौ में से एक सौ सैंतालीस बच रहा है, ये भी तो मैं कहा कह सकता हूं चार सौ में से इसको मैंने चार से गुणा कर दिया और इसको भी मैंने चार से गुणा कर दिया, तो ये हम कह सकते हैं कि one four seven over four hundred उसके पास बच रहा है। ठीक है, एक तो तरीका ये है, दूसरा तरीका, ठीक, मगर ये तरीका क्या है, रेस्ट की बात है। किसकी बात है? अगर यहां पर रेस्ट वर्ड बोलता, क्या बोलता, रेस्ट वर्ड, मगर इस क्वेश्चन में रेस्ट वर्ड बोला नहीं गया, तो इस क्वेश्चन को फिर किस तरीके से करोगे जब रेस्ट वर्ड बोला ही नहीं गया तो? तो अब जब रेस्ट वर्ड बोला नहीं गया तो आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट लेके चलो। किस कैसे लेके चलोगे, डायरेक्ट दो बटे पांच प्लस तीन बटे दस प्लस एक बटे आठ, यही तो खर्च हुआ है। दो बटे पांच आठ, इसको मैं चार बटे दस बोल दूं, कोई दिक्कत थोड़ी है, दो बटे पांच को चार बटे दस बोल दिया। एलसीएम ले लो इसका चालीस, एलसीएम चालीस ले लिया, दस से चार बार तो ऊपर आ जाएगा सोलह, दस से चार बार ऊपर आ जाएगा बारह, और आठ से पांच बार ऊपर आ जाएगा पांच, सोलह और सोलह बत्तीस और एक तैंतीस, तैंतीस बटे चालीस उसने खर्च कर दिया, तो सात बटे चालीस उसके पास बचेगा, क्योंकि शेष की रेस्ट वाले पार्ट की बात नहीं कर रहा था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सेवन बाई फोर्टी। दोनों केस मैंने यहां पर समझाया, रेस्ट बोलता तो कैसे होता और अगर रेस्ट नहीं बोलता तो किस तरीके से होता। ठीक है, बारहवें क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं कि बारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है। मीना और मीरा की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है और उनकी आयु का योग अट्ठाईस वर्ष है। उनकी आयु का योग अट्ठाईस वर्ष है।
मीना और मीरा की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन दे रखा है, तो इसकी आयु चार है, इसकी तीन है, तो दोनों की आयु का योग सात, सात की वैल्यू क्वेश्चन में योग दे रखा है अट्ठाईस, चार गुना, तो ये भी चार गुना यानी कि सोलह, ये भी चार गुना यानी कि बारह हो जाएगा। आठ वर्ष के बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? आठ वर्ष के बाद इसकी एज हो जाएगी चौबीस और आठ वर्ष के बाद इसकी एज हो जाएगी बीस, तो चार से छह बार और चार से पांच बार, यानी कि अनुपात आ जाएगा छह अनुपात पांच, अनुपात आएगा छह अनुपात पांच। फटाफट से बताओ, अरे हाँ या ना, इतनी बात समझ में आ रही है? चलिए तेरहवें क्वेश्चन की तरफ मूव करो फटाफट। दो सौ अस्सी सिक्कों में एक रुपए के सिक्के, पचास पैसे के और पच्चीस पैसे के सिक्के शामिल हैं, उनके मान बीस, आठ और पांच के अनुपात में है। कह रहा था दियर वैल्यूज, वैल्यूज का मतलब वैल्यू होती है रुपए में, तो सिक्कों की वैल्यू क्या है रुपए में, तो एक रुपए, पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के, ये नंबर ऑफ कॉइन दे रखे हैं, नंबर ऑफ कॉइन बीस, आठ और पांच, इनसे वैल्यू बनाओ। अच्छा दियर वैल्यू, ये वैल्यू दे, दे रखी थी अपने पास बीस, आठ और पांच, कोई दिक्कत नहीं है। एक रुपए के जितने भी सिक्के उनकी वैल्यू बीस है तो सिक्के होंगे बीस, पचास पैसे के सिक्कों की वैल्यू आठ है तो सिक्के होंगे सोलह, पच्चीस पैसे के सिक्कों की वैल्यू अगर पांच है तो सिक्के होंगे बीस, पांच चौक बीस, तो सिक्के कितने हो गए यहां से बीस और बीस चालीस और पचास छप्पन, सिक्के हो गए छप्पन, और छप्पन की वैल्यू दो सौ अस्सी कितने गुना, पांच गुना, पांच गुना। Find the number of each coin, तो ये भी अपने पास पांच गुना हो जाएंगे सौ, ये भी पांच गुना अस्सी, ये भी पांच गुना सौ, अस्सी सौ, यानी कि पहला। बहुत शानदार क्वेश्चन है। करना क्या था मेरे भाई चौधरी, सिर्फ इतना सा करना था कि कॉइन को वैल्यू में कन्वर्ट करो और वैल्यू है तो उसके कॉइन में कन्वर्ट करो। इसके अलावा इस तरीके के क्वेश्चंस में कुछ भी नहीं होता। कहीं पर डाउट है तो मुझे एक बार बताओ कमेंट करके, ठीक है, फिर आगे का गेम देखा जाएगा। चौदहवां क्वेश्चन आप सभी के सामने, चौदहवां क्वेश्चन आप सभी के सामने। एक वस्तु को आठ सौ रुपए में बेचने पर हानि, वस्तु को आठ सौ नब्बे रुपए में बेचने पर अर्जित लाभ का एक बटे आठ है। एक वस्तु को आठ सौ रुपए में बेचने पर हानि, वस्तु को आठ सौ नब्बे रुपए में बेचने पर अर्जित लाभ का एक बटे आठ है, तब वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। आठ सौ रुपए में बेचने पर हानि, यानी कि आठ सौ रुपए सेलिंग प्राइस है और कॉस्ट प्राइस ज्यादा है, तो यह हानि हो गई। और आठ सौ नब्बे रुपए में बेचने पर अर्जित लाभ, आठ सौ नब्बे में से सीपी जो भी प्रॉफिट होगा ठीक है, जो भी प्रॉफिट होगा इसका एक बटे आठ कर दूंगा तो ये इसके बराबर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा एट सी पी माइनस का six four double zero equals to eight nine zero minus का सी पी, सी पी इधर प्लस हो जाएगा nine C P equals to, ये उधर जाके ऐड हो जाएगा तो ये हो जाएगा जीरो नाइन आठ चार बारह और सात, तो सी पी की वैल्यू आ गई नौ अट्ठे बहत्तर और वन जीरो आठ सौ दस। उस वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो आठ सौ दस रुपये आ जाएगा। कितना आ जाएगा? क्रय मूल्य आठ सौ दस। अन्नू भाई नमस्कार, जायसवाल जी क्लियर? चलो फिफ्टींथ उड़ाओ फटाफट, पंद्रहवें क्वेश्चन पे पहुंच गए। ये देखो जरा तुम लोग पंद्रहवें क्वेश्चन को देखते हैं कौन कौन यहां पर उड़ा सकता है, जरा जल्दी से उड़ाओ। एक क्रिकेट श्रृंखला में एक बल्लेबाज के द्वारा बनाए गए स्कोर बारह, पच्चीस, अड़तीस, छप्पन, चौसठ और छियासी हैं, माध्यिका क्या होगी? सोनिया कुमारी नमस्कार, नमस्कार भाई, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। माध्यिका देखो मेरी बात ध्यान से समझ लेना, माध्यिका यानी कि मीडियन, माध्यिका यानी कि मीडियन। मीडियन क्या होता है? मीडियन होती है मिड वैल्यू, मगर मिड वैल्यू तो होती है मगर कब? या तो असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में पहले इसको सेट करो। तो बारह, पच्चीस, अड़तीस, छप्पन, चौसठ, छियासी ये तो असेंडिंग ऑर्डर में ही है, ये तो बढ़ते हुए क्रम में है। तो पहले तो टर्म देख लो, एक दो तीन चार पांच छह, छह टर्म है, तो बारह, पच्चीस, अड़तीस, छप्पन, चौसठ और छियासी ये दे रखी है। तो तीन इधर से ये पैच बन गया और तीन इधर से ये पैच बन गया, तो बीच में तो कोई आया नहीं। ऐसी कंडीशन में जो ये वाले हैं इन दोनों को जोड़ के आधा कर दोगे तो अड़तीस का आधा उन्नीस और छप्पन का आधा कितना हो जाएगा दोस्तों अट्ठाईस, तो उन्नीस और अट्ठाईस कितना हो जाएगा सैंतालीस is your correct answer. Forty seven is your correct answer. Jaiswal बहुत शानदार। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। मोहन ने पांच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से छह हजार रुपए साधारण ब्याज पर निवेश किए। देखो जरा इसको, मोहन ने पांच प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से छह हजार रुपए साधारण ब्याज पर, यानी कि एक साल में पांच परसेंट का ब्याज मिलेगा। सोहन ने आठ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से पांच हजार रुपए चक्रवृद्धि ब्याज में निवेश किए, इसने कंपाउंड इंटरेस्ट पर निवेश किया है। तो कह रहा है कि दो वर्षों के बाद उनके ब्याज के बीच अंतर कितना होगा। तो पहले वाले को तो मिलेगा छह हजार का दस परसेंट क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट है, तो यानी कि इसको मिलेंगे छह सौ रुपए। दूसरे वाले को पांच हजार रुपए का पहले साल आठ परसेंट यानी कि आठ पंजे चालीस चार सौ, दूसरे साल आठ परसेंट चार सौ और इस चार सौ पर भी आठ परसेंट बत्तीस रुपए, तो इसका जो ब्याज आएगा वो आएगा आठ सौ बत्तीस। तो इन दोनों का अंतर पूछा है, यानी कि दो सौ बत्तीस रुपए की बात वो कर रहा था, यानी कि दो सौ बत्तीस रुपए की बात कर रहा था। बोलो हां या ना? अरे सारे लोग बताओ फटाफट से यस और नो। दो सौ बत्तीस सभी लोगों का। सत्रहवां क्वेश्चन आप सबके सामने देखते हैं कि कितनी जल्दी उड़ा सकते हो आप, जितनी जल्दी उड़ाओगे उतना ही आपका बेनिफिट है। सत्रहवां क्वेश्चन, राणा छह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चला है, एक दिन वह अपनी गति पांच बटे छह गति से चला और ऑफिस दस मिनट देरी से पहुंचा। उसके द्वारा ऑफिस पहुंचने में लिया गया वास्तविक समय बताना है। ध्यान से सुन लेना जरा यहां पर इस क्वेश्चन को। अगर उसने अपनी स्पीड अगर उसने अपनी स्पीड पहले छह थी अब पांच कर दी, पांच बटे छह का मतलब है छह में से पांच कर दी, तो दोस्तों टाइम इनवर्स होता है, तो टाइम पांच लग रहा था तो टाइम छह हो जाएगा। टाइम और स्पीड एक दूसरे के इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। स्पीड छह से पांच हो गई तो टाइम पांच से छह हो जाएगा। टाइम पांच से छह, कितने यूनिट का टाइम लग रहा है? एक यूनिट ज्यादा, और इस एक यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में दस मिनट दे रखी है। एक यूनिट की वैल्यू दस मिनट, तो पांच यूनिट की वास्तविक समय है, इसकी वैल्यू हो जाएगी पचास मिनट। ठीक है, वास्तविक समय कितना हो जाएगा? पचास मिनट। पचपन कैसे आएगा? पचपन कैसे आएगा? पचपन कैसे आएगा? दस मिनट, दस मिनट की देखो यहां पर स्पीड का कोई मतलब ही नहीं है, यहां पर स्पीड, ठीक है, समझ में आ रही है बात? गुड मॉर्निंग गोपी भाई जी, good morning, very good morning. आप खुद देख लो ना, छह की स्पीड थी, पांच बटे छह कर दिया, अब हो गई स्पीड पांच, तो छह की स्पीड से चल रहा था, अब पांच की स्पीड से चल रहा है, ये स्पीड है, तो टाइम पहले पांच लग रहा था, अब छह, बात खत्म हो गई। इसमें कौन सी बड़ी बात है? इसमें कौन सी बड़ी बात है? अट्ठारहवां क्वेश्चन, अट्ठारहवां क्वेश्चन सर किसी के एग्जाम दे रहा को लखनऊ में हो तो, तो मेरे भाई बताओ ना क्या चीज। अच्छा, अरे कौन सा क्वेश्चन है? अट्ठारहवां क्वेश्चन है, उड़ाओ जरा, देखता हूं कौन कौन उड़ाएगा अठारहवां क्वेश्चन। चलो फटाफट से उड़ाओ। ट्रेन 60 किलोमीटर प्रति घंटा गति से यात्रा करते हुए 24 सेकंड में एक पुल को पार करती है। ट्रेन की लंबाई 150, तो पुल की लंबाई बताओ। पुल को पार करने में ट्रेन अपनी लंबाई और पुल की लंबाई के बराबर चलेगी, तो खुद की लंबाई तो 150 दे रखी है, पुल की लंबाई पता नहीं, पुल का मतलब होता है ब्रिज, ब्रिज की लंबाई पता नहीं, दोनों को जोड़ दिया। स्पीड कितनी दे रखी है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। इसे पांच बटे अठारह से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो और टाइम दे रखा है 24 सेकंड। कितना दे रखा है? 24। 6 से 10 बार और 6 से 3 बार, 3 से 8 बार, 8 पंजे चालीस, चार सौ, डेढ़ सौ प्लस बी इक्वल्स टू चार सौ और ब्रिज की वैल्यू आ जाएगी 250 मीटर। कितनी आ जाएगी? 250 metre. Fourth one correct answer. उड़ा दिया सभी लोगों ने 250 250 यहां पर। चलिए बहुत, 350 कैसे आ जाएगा मेरे दोस्त मलिक? कौन सी दुनिया में हो तुम ये बता दो जरा, कौन सी दुनिया में हो? 350 नहीं आएगा, आंसर आएगा इसका 250। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए। बाबा का जीएस की एंट्री, पहले तो रोहित सर के लिए तालियां बजाओ, या तो ये इनका कोई फैन है। चलिए बहुत शानदार। एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 24 वर्ग मीटर है। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 24 वर्ग मीटर। समचतुर्भुज पहले तो पता होना चाहिए रोम्बस होता क्या है। अगर रोम्बस नहीं पता तो फिर ये क्वेश्चन नहीं हो सकता।
ये रोम्बस है, चारों साइड बराबर, डायगोनल परपेंडिकुलर मिड पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं, but not equal, but not, ये आपस में इंटरस मिड पॉइंट पर और ये दोनों आपस में, मतलब कि ये और ये अलग अलग। तो इसका एरिया होता है one by two D one into D two, और जिसकी वैल्यू दे रखी है अपने पास 24, तो डी वन और डी टू का जो प्रोडक्ट आएगा वो आएगा 24 दूनी 48। ये तो हमें दिखाई दे गया छह अट्ठे अड़तालीस है, एक विकर्ण अगर 8 होगा, अगर, देखो दे ही रखा था आ-, 8 मीटर और हमने वैसे भी बोल दिया कि 8 मीटर रहा होगा। चलिए thank you sir, very very thank you. और अगर एक 8 है तो यानी कि आधा कितना हो जाएगा 4, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास 6 आ जाएगा, तो 6 का आधा 3, तो ये 4 ये 3, तो ये कितना आएगा पाइथागोरस बाबा जिंदाबाद 5। भुजा की लंबाई पूछा है 5 मीटर, और वैसे भी हमें पता चल गया छह अट्ठे अड़तालीस, आधा करोगे 4 और 3, तो 1 4 1 3, तो फिर आ, हाइपो कितना आ जाएगा अपने पास 5 आ जाएगा, यानी कि रोम्बस की भुजा 5 आ जाएगी, 5 मीटर। रोम्बस की भुजा कितनी आएगी 5 मीटर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन 20वां क्वेश्चन देखते हैं कि क्या कहना चाह रहा है। तीन संख्याओं का औसत 58 है, तीन संख्याएं दे रखी हैं, उनका औसत 58 दे रखा है। पहली संख्या तीसरी संख्या का 3/4 है। यदि तीसरी संख्या दूसरी संख्या से 24 अधिक है तो पहली और दूसरी संख्या के बीच अंतर क्या होगा। पहली बात तो समझ में आ जाए एक बार पढ़ने में तो बहुत अच्छी बात है, मगर क्वेश्चन आसान तरीके से करोगे, जैसे जैसे बोल रहा है तो एकदम होता चला जाएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देखो, तीन, तीन संख्याएं हैं A plus B plus C, इनका औसत, औसत तो यही होगा ना, 3 से डिवाइड करोगे, ये किसके इक्वल दे रखा है 58 के। तो मैं ये कह सकता हूं कि तीनों संख्याओं का जो योग होगा वो किसके इक्वल आ जाएगा, पांच तिया पंद्रह और आठ तिया चौबीस, एक सौ चौहत्तर के इक्वल आ जाएगा। तीनों संख्याओं का योग 174 है। अब देखो क्या कह रहा है, पहली संख्या तीसरी का 3/4 है, पहली संख्या तीसरी का 3/4, यानी कि पहली और तीसरी में जो अनुपात आएगा वो तीन अनुपात चार का आएगा। यानी कि पहली संख्या अगर 3x है तो तीसरी संख्या 4x हो। और कह रहा है कि यदि तीसरी संख्या दूसरी से 24 अधिक है, तीसरी संख्या जो है दूसरी से 24 अधिक है, तो यानी कि ये 24 कम है, तो मैं कह सकता हूं ये 4x minus चौबीस होगी, तभी तो ये 24 ज्यादा होगी। इनको जब जोड़ोगे तो 174 आना चाहिए, 174 आना चाहिए। कितना आना चाहिए? 174 आना चाहिए। तो ये 3 और 4 और 4 8, 8 और 3 11, ग्यारह एक्स इक्वल्स टू चौबीस उधर जाके प्लस का हो जाएगा, तो 4 और 4 8 आएगा और 7 और 2 9 आएगा और 1 आ जाएगा और x की वैल्यू आ जाएगी 18, x की वैल्यू 18। तो पहली और दूसरी के बीच अंतर यानी कि 3x और 3x अठारह थी चौवन और 4x अठारह चौक बहत्तर, बहत्तर में से 24 चले गए बारह में से चार गया आठ और छह में से दो गया चार, तो अंतर कितना आ रहा है इसके बीच में? छह। कहीं पर है क्या ऑप्शन? प्यारा क्वेश्चन था ये, मतलब ऐसे क्वेश्चन एसएससी के मेंस लेवल में भी आ जाते हैं, ध्यान रखना, इस टाइप के क्वेश्चन एसएससी के मेंस लेवल में भी आ जाते हैं। समझ में आ रहे हो? तो कहां कहां से हो जरा फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताओ, कहां कहां से हो आप, कौन कौन से स्टेट से, कौन कौन से शहर से हो, ये भी तो बताते चलो। इक्कीसवां क्वेश्चन आप सभी के सामने, एक व्यक्ति पांच वस्तुओं को तीन रुपए में खरीदता है, पांच वस्तुएं तीन रुपए में खरीद ली, कोई दिक्कत नहीं है, और तो उसे सौ वस्तुओं को कितनी कीमत में बेचना चाहिए ताकि उसे पच्चीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त। तो पहले तो सौ वस्तुओं को ये देख लो ना कि सौ वस्तुएं, <clears throat> basic math भी बताएंगे, टेंशन मत लो। झारखंड से एंड मुजफ्फरपुर से बहुत बढ़िया, मुजफ्फरनगर से, यूपी से बहुत शानदार, राजस्थान अलवर से मेरे भाई बहुत बढ़िया, अंडमान से बहुत शानदार। चलो भाई, पांच वस्तुएं, पांच आर्टिकल कितने रुपए में खरीद के लेके आ रहा है? तीन रुपए में। तो भाई और बेच के बेच कितने आर्टिकल रहा है? सौ। तो पहले यही देख लो सौ वस्तुएं कितने में खरीद रहा है, कैलकाटा से, वेरी गुड। तो इसे इधर बीस से मल्टीप्लाई, तो मैं ये कह सकता हूं कि सौ वस्तु, सौ वस्तु तो इधर भी बीस से मल्टीप्लाई, साठ रुपए में खरीद के लेके आ रहा है। कितने में खरीद के लेके आ रहा है? साठ रुपए में। पच्चीस परसेंट का लाभ होना चाहिए, तो पच्चीस परसेंट कितना होता है इसका? पंद्रह, एक बटे चार पंद्रह, तो यानी कि पिछहत्तर रुपए में बेच दे इन वस्तुओं को। इसमें कौन सी बड़ी कहानियां थी? पहले ये देख लो सौ वस्तुएं खरीदी कितने में होंगी, फिर उसका पच्चीस परसेंट उसमें जोड़ दो। इससे इजी कोई क्वेश्चन था? अगर मजा आया तो लाइक करो फटाफट से। चलो बहुत बढ़िया भाई। <clears throat> अरे भैया बोलो, मैं तो मैंने पार्थ मेरे भाई, मैं तो भाई हूं तुम्हारा, क्यों टेंशन ले रहे हो तुम? आंसर बताओ, मेरे लिए आंसर बहुत बड़ी चीज है, आंसर बताओ तुम, ठीक है। चलो राजस्थान अलवर से बहुत शानदार, कैलकाटा से भाई बोलेंगे पार्थ मेरे भाई। चलो आंसर बताओ। एक किसी वस्तु को बी के हाथों, बी एक बजे भी क्लास होती है दोपहर में, उस क्लास का भी हिस्सा बनो मेरे दोस्तों, उस क्लास का भी हिस्सा बनो एक बजे वाली का। एक किसी वस्तु को बी के हाथों बीस प्रतिशत लाभ लेकर बेच देता है, ठीक है, बी सी से पच्चीस प्रतिशत लाभ पर वह वस्तु पुनः बेच देता है। यदि सी को दो सौ पच्चीस रुपए का भुगतान करना पड़ा तो ए को कितने रुपए का भुगतान करना पड़ा? इनिशियल फाइनल पे खेल जाओ। मैंने मान लिया पहले वस्तु एक्स रुपए की थी, फिर बीस परसेंट का प्रॉफिट यानी कि एक सौ बीस परसेंट में बेची गई, फिर इस वस्तु पर भी पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट यानी कि एक सौ पच्चीस परसेंट पे बेची गई, और अब जो वैल्यू आ रही है वो दो सौ पच्चीस आ रही है। फाइनल वैल्यू कितनी आ रही है? दो सौ पच्चीस। पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पंद्रह से पंद्रह बार, पंद्रह से पंद्रह बार, बोलो पंद्रह से पंद्रह बार, पच्चीस से पांच बार और पच्चीस से चार बार, चार से ये वाली वैल्यू दो बार, पांच से ये वाली वैल्यू तीन बार, दो से ये वाली वैल्यू पचास बार। एक्स की वैल्यू आ गई डेढ़ सौ। है कहीं पर क्या ऑप्शन?
कहीं पर ऑप्शन है। सक्सेसिव से कौन कौन करेगा इसको, इस क्वेश्चन को सक्सेसिव रेशियो से कितने लोग कर रहे हैं वो भी जरा एक बार देख लें। सक्सेसिव पहले 20% बढ़ा, 20% का मतलब एक बटे पांच यानी कि पांच से छह, फिर 25% एक बटे चार यानी कि चार से पांच, यहां से क्लियर हो जाएगा यानी कि चार से छह यानी कि दो से तीन, चार से छह का मतलब दो से तीन, तीन की वैल्यू 225 तो दो की वैल्यू 150। इसमें कौन सी बड़ी कहानी थी, पिछहत्तर तिया दो सौ पच्चीस, पिछहत्तर दूनी डेढ़ सौ। फ्री के नंबर थे सक्सेसिव से भी, हाँ या ना? सक्सेसिव से भी फ्री के नंबर थे। Clear? Twenty third question, twenty third question, क्या चीज समझ में नहीं आया बताना जरा, क्या चीज समझ में नहीं आया बताओ। लो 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 लो, कुछ है ही नहीं। एक वस्तु थी एक्स रुपए की, उस पर 20% बढ़ा दिया तो वस्तु कितने की हो गई 120%। फिर इस पर 25% और बढ़ा दिया तो यानी कि इस वैल्यू का 125%, ये आ रहा है 225 के बराबर। तो सॉल्व करोगे तो x की वैल्यू 150 आ रही है। यही था इस क्वेश्चन में, क्या था ये था इस क्वेश्चन में, ये था इस क्वेश्चन के अंदर। चलो तेईसवें क्वेश्चन की तरफ मुड़ लेते हैं जरा। तेईसवां क्वेश्चन, भाई मैं उत्तर प्रदेश से हूं और उत्तर प्रदेश में भी मुरादाबाद शहर से हूं, ठीक है। चलो अब आ जाओ। यदि माध्यिका और बहुलक के बीच का अंतर चार है, ध्यान से देखना, यानी कि मीडियन और मोड का, मीडियन और मोड का जो डिफरेंस दे रखा है वो चार दे रखा है, मीडियन मोड का डिफरेंस चार है, तो बहुलक और माध्यिका के बीच क्या क्या क्या, if the difference between mode and mean, mode and mean दिया गया है, मोड एंड कल ही कराया था, मोड एंड मीन हिंदी में गलत है, ठीक है। If the difference between mode and mean find करना है, मोड एंड मीन का डिफरेंस फाइंड करना है, difference between median and mode, median and mode का अंतर दिया गया चार। चलो ये क्वेश्चन ले लो टास्क, देखता हूं कितने लोगों को फॉर्मूला याद है, कितने लोगों को फॉर्मूला याद है। चलो यहां से देखते हैं, ठीक है, यहां पर पता चल जाएगा लेवल क्या है आपके माइंड का। देखो आप लोगों ने three times of median minus two times of mean equals to mode तो बहुत देखा होगा, मगर यहां पर कॉन्सेप्ट ही अलग है। मोड माइनस मीन फाइंड करना है, जबकि मीडियन माइनस आप लोगों को मोड दिया गया है चार। चौबीस, एक राशि साधारण ब्याज पर दो वर्षों में सत्रह सौ साठ और पांच वर्षों में दो हजार होती है, वो राशि ज्ञात करो। चलो तो रमीर बताया ना मैंने भाई, दो वर्षों में सत्रह सौ साठ, कोई प्रिंसिपल है, दो साल बाद देखा तो वो सत्रह सौ साठ हो गया, और पांच साल यानी कि अगले तीन साल बाद कितना हो गया, दो हजार हो गया। तो तीन साल में कितना ब्याज मिला, यहां से देख लो, 240, तीन साल में 240 का ब्याज मिल रहा है, तो दो साल में कितना ब्याज मिला होगा? 160। तो यानी कि मूलधन में 160 जोड़ दूंगा तो 1760 आ जाएगा। इसका मतलब मूलधन है 1600। इसका मतलब मूलधन कितना है? 1600। यानी कि first one is your correct answer, not 1650 नहीं, 1600। <clears throat> राजपन्ना कहां पर दिक्कत आ रही है मेरे भाई, वो चीज बताओ, कहां पर दिक्कत आई है, कौन से क्वेश्चन पे दिक्कत आई है? अरे एमटीएस का एग्जाम चल रहा है, उड़ाते चलो उड़ाते चलो। फाउंडेशन जब बैच कराऊंगा, फाउंडेशन की जब क्लास कराऊंगा तो बिल्कुल बेसिक से समझाता चलूंगा एक एक चीज, परेशान होने की जरूरत नहीं। अभी तो एग्जाम चल रहा है, उड़ाते चलो, जितनी जल्दी तुम्हारी स्पीड बनेगी, जितना अच्छा तुम यहां पर कर पाओगे क्वेश्चन को फास्ट मोड में, उतना ही तो अच्छा एग्जाम में भी कर पाओगे मेरे दोस्त। मेरे भाई पन्ना जी, जैसा नाम है आपका पन्ना, वैसे ही आप अपनी छवि को निखारिए मेरे दोस्त। क्लियर? <clears throat> क्लियर है पवन साहू जी? Got it? चलिए बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत शानदार बात है। अब ये 24 क्वेश्चन में किसने किसके कितने कितने हुए फटाफट से बताओ, किसके कितने कितने हुए फटाफट से बताओ जरा कमेंट सेक्शन में। आवाज कम आ रही है, ऐसा तो नहीं हो सकता, एक बार देख लेते हैं कि आवाज कम आ रही है क्या।
24 क्वेश्चन में किसने किसके कितने कितने हुए फटाफट से किसके कितने कितने हुए फटाफट से बताओ।
आवाज तो परफेक्ट आ रही है, अच्छा थोड़ी थोड़ी बफरिंग चल रही है, थोड़ी थोड़ी बफरिंग चल रही है। 16 हुए हैं अनु के, चलिए बहुत अच्छी बात है, 16 हुए अनु के। और आपके कितने हुए भाई फटाफट से बताओ जरा जल्दी से, आपके कितने हुए हैं? फास्ट एकदम फटाफट बताया तो मेरे भाई धर्मवीर जी भाई मुरादाबाद से हूं, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट से मेरे दोस्त। चलो फटाफट से बताओ यहां पर जल्दी, किसके कितने कितने बता दिया भाई शाहू जी, बता दिया बता दिया बता दिया। आंसर बताओ फटाफट से किसके कितने हुए। चौधरी जी आंसर बताइए सारे भाई बहन, फास्ट एकदम। और यार लाइक करो, जितने लोग हैं यहां पर लाइक क्यों नहीं कर रहे? लाइक तो आधे भी नहीं है यार, लाइक करो यार दोस्त, अगर मजा आया तो लाइक करो, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो फटाफट से लाइक करिए। चलो कोई बात नहीं, मुलाकात करेंगे कल दोपहर एक बजे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care and love you guys. Enjoy करो, मेहनत करो, अपने परिवार का ध्यान रखो।